नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल LearnTech Galaxy पर। दोस्तों आज हम लोग mechanical engineering के 10 सवाल जवाब सेक्शन में पार्ट 20 लेकर आए हैं। इससे पहले 19 पार्ट हमारे सक्सेसफुल रहे हैं, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है, तो अपना प्यार बनाए रखें और देखते रहें हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। How much the compound edge should be tilted for cutting METRIC THREAD by compound rest. दोस्तों कंपाउंड रेस्ट मेथड से यदि चूड़ी काटनी हो तो कंपाउंड रेस्ट को कितने एंगल पर घुमाया जाएगा? इसके ऑप्शन है option A 60 degree, option B 45 degree, option C 30 degree, option D 15 degree. सोचिए दोस्तों, इसका आंसर है 30 डिग्री। दोस्तों जो METRIC THREAD रहती है उसका एंगल 60 डिग्री रहता है, तो हाफ एंगल पे हम लोग घुमाते हैं तो 30 डिग्री पे घुमाया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। How the thread are formed in thread rolling. दोस्तों thread रोलिंग में थ्रेड्स कैसे बनाई जाती हैं? इसका ऑप्शन है option A milling, option B grinding, option C casting, option D plastic deformation. सोचिए दोस्तों, thread रोलिंग में thread जो है वो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन के द्वारा बनाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which equation is use to calculate tool life. दोस्तों tool लाइफ को कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A pi D upon thousand N, option B pi D N बटे thousand, option C V N is equal to T C और option D V T raise to the power N is equal to C. सोचिए कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल रहेगा tool लाइफ के लिए। दोस्तों इसका आंसर है option D V T N is equal to C. तो V T raise to the power N is equal to C tool life के लिए फॉर्मूला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the name of part marked as P. दोस्तों एक फोटो बनाई गई है जिसमें पार्ट पी मार्क किया गया है, तो हमें बताना है कि पी क्या है। Option A induction coil, option B tool shank, option C cutting edge, option D carbide tool bit. सोचिए इंडक्शन कॉइल। दोस्तों यहाँ पर एक कॉइल दिखाई गई है तो ये इंडक्शन कॉइल कहते हैं इसको। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the purpose of bevel edges of the rule in a vernier bulb protractor. दोस्तों एक फोटो दिखाई गई है वर्नियर बल्ब प्रोट्रैक्टर की और उसमें रूल दिखाया गया है, तो हमें बताना है कि इसके जो बेवल एजेस हैं वो किस लिए होते हैं। Option A checking flatness, option B checking squareness, option C checking parallelism, option D checking 45 degree and 60 degree. सोचिए दोस्तों इसका आंसर है option D checking 45 degree and 60 degree. जैसा कि चित्र में प्रतीत हो रहा है कि दोनों एज हैं वो 45 डिग्री और 60 डिग्री पे बेवल्ड हैं, तो ये 45 डिग्री और 60 डिग्री चेक करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which method of thread forming produce thread on non metals. दोस्तों नॉन मेटल्स पे thread किस प्रकार से बनाई जाती हैं? Option A thread rolling, option B thread casting, option D thread milling, option D thread grinding. सोचिए दोस्तों नॉन मेटल्स पे THREAD कास्टिंग के द्वारा थ्रेड्स बनाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the name of part marked as P in thread measurement? दोस्तों THREAD मेजरमेंट की एक डायग्राम दिखाई गई है जिसमें पार्ट पी बताना है हम लोगों को। Option A taper parallel, option B parallel block, option C slip gauge, option D precision rollers. सोचिए दोस्तों, इसका आंसर है स्लिप गेज पैक। तो इंटरनल डायमीटर इंटरनल THREAD का मेजर किया जा रहा है तो स्लिप गेज पैक का इस्तेमाल किया गया है। तो पी जो है वो सी है slip gauge. Which one is the example of transmission of motion using thread? दोस्तों THREAD का इस्तेमाल करते हुए मोशन को ट्रांसमिट करने के लिए कौन सा उदाहरण है इनमें से? Option A worm wheel and worm shaft, option B bevel gearing, option C rack and pinion, option D crank and slotted link mechanism. सोचिए दोस्तों, इसका आंसर है worm wheel and worm shaft. दोस्तों वर्म शाफ्ट पे थ्रेड्स कटी होती हैं तो THREAD के द्वारा मोशन को ट्रांसमिट करने के लिए वॉर्म एंड वर्म व्हील इसका उत्तर है, आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the core diameter of square thread of 65 into eleven millimetre pitch? दोस्तों पैंसठ गुणा ग्यारह मिलीमीटर PITCH की यदि SQUARE THREAD है तो उसके लिए कोर डायमीटर कितना रखा जाएगा? ऑप्शन ए सत्तर मिलीमीटर, ऑप्शन बी साठ मिलीमीटर, ऑप्शन सी चौवन millimetre, option D forty five millimetre. सोचिए दोस्तों, इसका आंसर है चौवन millimetre, fifty four millimetre C, क्योंकि PITCH को हम डायरेक्टली MAJOR DIAMETER में से माइनस कर देते हैं तो sixty five minus eleven fifty four होता है, तो इस प्रकार से इसका answer option C fifty four millimetre है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the name of chuck? दोस्तों एक चक की फोटो दिखाई गई है, हमें बताना है कि ये चक कौन सा है। Option A drawing chuck, option B air operated chuck, option C magnetic chuck, option D push out chuck. सोचिए दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन सी मैग्नेटिक चक। तो दोस्तों फोटो मैग्नेटिक चक की है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। दोस्तों आज हम लोगों ने mechanical engineering के अंदर सवाल जवाब सेक्शन में पार्ट बीस के बारे में बात की। दोस्तों इस तरह की वीडियोस हम लोग लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे, तो बने रहें हमारे साथ हमारे चैनल पर। धन्यवाद।